नमस्कार मैं वर्तिका सिंग और आप देख रहे हैं क्लाउन टाइम्स ब्रेकिंग न्यूची खास ख़बर अब ख़बरे विस्तार से इस वक्त हमारे साथ हैं दी आरियन इंटरनेशनल स्कूल वारणसी के चेर्मेंट बीनीच चोपड़ा आईए जानते हैं प्रतिवर्स की भांथ इस वर्स भी सी बीएसी बारावी की परिच्छा में आपके विद्याले के विद्यार्थियों ने अन विद्याले की तुलना में सर्वसेश्ट प्रदरसन किया है इस कामियाबी पर आप क्या कहना चाहेंगे सबसे पहले तो मैं सारे चात्रों को बढ़ाई देना चाहूंगा और पूरे आरियन परिवार को धन्यवाद देना चाहूंगा क्योंकि जो नतीजे आये हैं जिसमें स्कूल की बच्ची कस्तुरी ड्रोलिया ने 99.4 अंकासिल कलके जो कि 497 बढ़ा 500 होते हैं अपने स्कूल का पिछले साल का रिकॉर्ड 99.2 परसंट का तोड़ा है और मेरे साब जिले की तो टॉपर ही है स्टेट की मेरिट आई ही नही है स्टेट टॉपर भी कॉमर्स की फिल्ड में हो सकती है मैं इस बार विज्जान वर्ग से शुरू करना चाहूंगा विज्जान वर्ग में भी आर इंटरनाशनल स्कूल ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया विज्जान वर्ग मना नराथी उन्होंने 97.6 परसंट हसिल करके स्कूल में टॉप किया है जो कि PMC ग्रूप से थे और शेया माईश्वरी उन्होंने 97.2 परसंट परफॉर्म करके PCV में टॉप किया है और सबसे अच्छी बात जो परिणामों में मैं बोलूँगा विज्जान वर्ग की उसमें चार बच्चे 97 परसंट के उपर थे और 35 बच्चे 95 के उपर थे और सबसे आश्चर ये जनक रिजर्ट जो स्कूल का रिजर्ट होता है जो बच्चे का नहीं जिसमें टीचर आता है 93 बच्चे 90 परसंट के उपर है वो अपने आप में बहुती सारानी है नतीजा है वाने जे वर्ग में टॉप किया कस्तुरी ड्रोलिया ने उसके 99.4 प्रतिशत नंबर है और क्रीती कुमारी 99 परसंट पे है फिर उसके अब 98.8 पे नित्या बंसल है ऐसे करते चलेंगे सर 98 तक कम से कम 12 बच्चे है और करीब करीब 35 परसंट बच्चा 95 की उपर है और 60 परसंट बच्चा जो है वो 90 की उपर है और हिमानिटीज वर्ग में मांसी लोहिया ने हिमानिटीज वर्ग में टॉप किया 98.8 परसंट नंबर लाए है तो हिमानिटीज के नित्या बहुत ही अच्छा रागा हिमानिटीज मेरा सेकेंड यह रही है दूसरे साली स्ट्रीम में ने शुरू किया है अभी इसमें बारही बच्चे जादे बच्चे हैं नहीं जिसमें चार बच्चे जो थे वो 95 के उपर थे और करीब साथ बच्चे 90 के उपर थे तो अपने में सरानी और टीचर्स ने बहुत मेहनत किया असर इन बच्चों के पढ़ाने के लिए और सबसे अच्छी चीज जो इस पूरे रिजल्ड की है जो कि अपने आप में मेरे को बाकी हर जगे से पेरेंट्स हो चाए बच्चे हो चाए शेहर के दूसरे नागरिक हो जो मुबारक दे रो यह है कि स्कूल के टोटल करीब करीब 170 बच्चे 90 प्रतिशत से उपर है जिसमें तो टोटल बच्चा जो मेरा एक्जाम दिया तो साड़े 300 बच्चा था तो आप लेके चली तो 50% बच्चा 90 प्रतिशत से उपर है वहाँ पे एक स्कूल की टीम वर्क एक टीम एफ़र्ट दिखाई देती है बस मेरा यही संदेश सारे टीचर्स को पेरिंट्स को है और स्पेशलि में पेरिंट्स को दहन्यवाज देना चाहूं को अपने दिल से कि उन्होंने मुझे भरुसा किया बच्चों की पढ़ाई के मामले में कभी मेरे से डिसकेशन नहीं किया पूरा 200 परतिशा फॉलो किया और अधर प्रेस आपके पास इन बच्चों के फोन नंबर से जिन्होंने टॉप किया है आप प्लीज उनसे फोन करके जरूर एक बार बात करें और पूछे कि स्कूल का रोल क्या था जितने बच्चे नंबर लाएं किसी ने बाहर से कोई कोचिंग नहीं लिए सब स्कूल की ही पढ़ाई है चोपड़ा जी प्रतिवर्स बोर्ड की परिच्छा में अगर बनारस के टाप फाइब बिद्यालों के फ्रेरिस्ट की बात की जाए तो आप स्वयम को कहां पाते है सर इसका मैं कोई उत्तर नहीं देभाऊंगा मैं अपने आपको अपने आप से कंपीट करता हूँ मेरे कहर साल आरेयन से ही कंपीट करना पड़ता है मेरे कोड़ साल अपना ही रिकाड तोड़ना होता है जब पिछली बार 99.2 का रिकाड था कॉमरस में उसको तोड़ना था मैंने को मैने इस बार 99.4 पर उसको तोड़ा है तो मेरे लिए मेरी ranking कहीं है नहीं बनारस में कोरोना काल में आरेन स्कूल अपने बिद्यार्थियों को क्या संदेश दिना चाहता है? इस वक्त हमारे साथ हैं दि आरेन इंटरनेशनल्स वारांट सी की छात्रा कस्तूरी ड्रोलिया जिनोंने इस वर्स बारावी की परिक्षा में सर्वोच अंक प्राप्त करके वारांट सी ही नहीं बलकि पूरे पुर्वांचल में इतिहास रचा है इस काम्याबी का श्रेय आप किसे देना चाहेंगी मैं अपने ममी पापा अपने तीचर सब्स वज देना चाहेंगी है और टीचर रस्पेशल हमारे सर्ठ ओपा सबीना माम और सारे तीचर्स उन्होंने हम finely औरकी में परिदा तो मैं उनको शेयर देना चाहूंगी. कस्तूरी जी, कोरोना की इस विकट परिस्थिती में आपने क्या सोचा है कि आप आगे क्या करना चाहती हैं? अभी कोरोना की इस थिती में हम लोग जो भी हम लोग करना होगा, और मैंने एकॉनमी को और संडे ग्राजुएशन करने का सोचा है, और जो भी कॉलेजिस करेंगी हम लोग को भी उस सिचुएशन में उनका साथ देना होगा. कस्तूरी जी के साथ उनकी माँ स्वाती डोलिया वह उनके पिता नीतेश डोलिया मैं आप दोनों से जानना चाहती हूँ कि आप अपनी बेटी की इस काम्याबी पर कहना चाहेंगे मैं अपनी बेटी की काम्याबी पर में बहुत खूश हूँ स्वाती जी आपकी बेटी कस्तूरी ने इस मुकाम को हासिल करने के लिए किस परकार से तयारी किया रिजल्ट आने से पहले चोप्रा सर ने अपने बच्चो को टार्गेट बनाने को कहा और उसको फोलो करने को कहा तो कस्तूरी ने अपना 99.4 का पहले से ही तार्गेट पुरे निश्चित कर रखा था और उसने चोप्रा सर के कस्तना सर उसको फोलो पुड़ा किया तो उसने अपने स्टार्गेट को पूरा किया और इस मुकाम तर पहुंची है तो इसके लिए मैं तो चोप्रा सर्थ के हैड्स आफ करती है चोप्रा सर्थ में और बच्चों को वो सुभा फोर क्लोग ही बच्चों को सुभा परस्नली सब को कॉल करना स्कॉल करके सबसे पुछना आपने मतलब आपने क्या पढ़ाई किया पढ़ाई कर रहे हो बच्चों को मतलब उनको प्रेडित करना हो उनके पढ़ाई के लिए उनके मंजिल तक पहुंचाने के लिए चुपरासर ने अपनी जी जान से अपनी पूरी महनत और अपनी पूरी स्कूल टीम के साथ पूरी अपनी लगन के साथ उन्हें पूरा अपना शहयोग दिया इसके लिए मैं उनकी बहुत बहुत शुक्र कुजारों बहुत अभारी स्वाती जी हर मा का सपना होता है कि मेरी बेटी की ग्रिहस्ती बसे तो आप अपनी बेटी की कैसी ग्रिहस्ती बसाना चाहती हैं मैं जाहती हूँ मेरी बेटी नहीं पूरे देश की बेटी अपनी पेरों पे खड़े हो और उनका जो सपना उन्होंने जो सोचा वो देख रही है उनका वो पूरा हो और इस दुनिया में वो अपना एक मुकाम हासिल करें और अपनी एक जगा बनाए मैं नितेज डोलिया कस्तूरी का पिता मैं बहुत खुस हूँ आज कि मेरी बेटी ने ये मुकाम हासिल किया अपनी लगन और महनत से इसमें विशेशकर योगदान इसकी मदर का है इसके टीचर का है इनके फ्रेंड्स का है बाकी मेरी पूरी इंटार फैमिली का है चोपड़ा सरका है जो जिसको जिनको मैं सभी को धनिवाद देता हूं नितेज जी आपका व्यापार क्या है और आप अपनी बेटी में कौन सा सपना देखते हैं सपना मैं अपनी बेटी के साथ में ये अपना सपना पूरा करना चाहता हूं मैं वारा नसी में जॉंसन एं जॉंसन और जोती लेवरेटिस लिमिटेट का डिस्टिबूटर हूँ, पास में मलवाडी में मेरी ओफिस है, मैं अपनी बेटी के लिए ये चाहता हूँ कि वो पढ़लिक के आगे बढ़े, अपने पैरों के उपर खड़ी हो और उसका जो सपना वो पूरा हो, मैं तो चाहता था कि सिवि देश का नाम रुअसन करें, पूरे देश के लिए कुछ करें, लेकिन ये उसकी मर्जी है, उसको क्या करना है? कसूरी जी आपकी पिता जी का सपना है कि आप सीविल सर्विसेथ में जाएंगी। अभी फिलाल सेविल सर्विसेस में बचाने का मेरा ऐसा कुछ नहीं है लेकिन अगर बाद में कुछ बदलता है मतलब तो देखूंगी उस पर बिचार करूंगी अगर आप फेस्बुक पेज पर देख रहे है तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक जरूर करें झाल झाल